सद्गुरू शादी कितनी जरूरी है और मुझे ये कैसे पता चलेगा कि ये मेरे लिए सही रस्ता है क्या आप शादी शुदा है नहीं नहीं क्योंकि जादतर लोग ये सवाल बाद में पूछते है आप सही समय पर पूछ रहे है रेखिए पहले ये समझते हैं कि लोग शादी क्यों करते है एक इंसान के तौर पर चाहे आप आदमी हो या औरत आपकी कुछ जरूरते होती है जब आप आट साल के थे आपका नाम क्या है अनुश्का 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 ठीक है अगर आप शादी करेंगी तो हम आपका नाम आधा काड़ देंगे हम आपको अनु बना देंगे क्योंकि शादी करने के लिए आपको संस्कृत विद्वान कहा मिलेगा तो जब आप आट साल के थे अगर मैं कहता हूँ अनुश्का आप शादी करना चाहती है वो बक्वास लगती है मेरा मतलब है तब उस सवाल का कोई मतलब नहीं था उस सवाल के कोई माइने नहीं थे अगर मैं आपसे तब पूछता जब आप 6 के थे तो उसका कोई मतलब नहीं होता जब आप 8 के थे तो ये इस पर निर्भर करता है कि आपका परिवार किस तरह का है ये या तो एक मजाक होता या आप इसका विरोध करते या इसे वाकई समझे बिना आप हां कह देते अगर मैं ये सवाल आपसे 14 साल की उम्र में पूछता तो आप थोड़ा शर्माते क्योंकि आप सोचने लगे थे क्योंकि शरीर एक खास तरीके से बढ़ने लगा है हार्मोंस ने बुद्धी पर कबजा करना शुरू कर दिया है और अब आप सोच रहे हैं अगर मैं आपसे 18 साल की उम्र में पूछता हूँ तो आपकी परवरिश के माहौल के आधार पर आपका जवाब स्पष्ट रूप से हां या नहीं होगा अभी नहीं या बिलकुल नहीं ये इस पर निर्भर करेगा कि आपके साथ 14 से 18 की बीच क्या हुआ है हां तो अब ये अच्छा है कि उन सभी पड़ावों से गुजरने के बाद अब आप खुद सवाल कर रहे हैं नकि मैं आपसे पूछ रहा हूँ या आपके माता पिता आपसे पूछ रहे हैं आप खुद ये सवाल पूछ रही है क्या मुझे शादी करने की जरूरत है तो जरूरते होती हैं जब आप एक इनसान के रूप में होते हैं तो शारिरिक जरूरते होती हैं भावनात्मक जरूरते होती हैं मानसिक जरूरते होती हैं सामाजिक जरूरते होती हैं आर्थिक जरूरते होती हैं ये सारी चीज़ें होती हैं लोग शायद इन चीजों के बारे में जागरूगता से नहीं सोचना चाहेंगे किंकि उन्हें लगता है कि अगर वो इन चीजों के बारे में सोचेंगे तो उनकी शादी बदसूरत हो जाएगी पर वैसे भी ये चीजें तो हैं ही अगर यह arranged marriage है तो कोई दूसरा इस बारे में सोच रहा है अगर आप इसे खुद arrange कर रहे हैं तो आप निश्चित ही इस बारे में सोच रहे हैं हाँ या नहीं ये सब सोच विचार होते हैं तो आज कल महिलाओं के लिए मैं ये कह रहा हूँ कि दुनिया कुछ हग तक बदल गई है अब सामाजिक और आर्थिक कारणों के लिए जरूरी नहीं है कि उसे शादी करनी ही पड़े जब तक कि आप बस शरीर के साथ ही नहीं आई हो आपने ही समझी अगर आप सिर्फ शरीर हैं और आप में दिमाग नहीं है तो अलग बाद है वरना एक औरत को अब सामाजीक और आर्थिक कारणों से शादी करने की जरूरत नहीं है उसके पास चुनाब है वो अपनी खुद की आर्थिक और सामाजिक स्थितियों का खयाल रख सकती है सौ साल पहले ऐसा नहीं था आप में शादी के लिए चाहिए शारिरीक भावनात्म के मानसिक जरूरते न भी हो फिर भी बस सामाजिक और आर्थिक कारणों के लिए आपको शादी करनी होती थी हाँ? पर अब ऐसा नहीं है ये थोड़ी बहुत आजादी है अब आपके शादी करने के कम से कम दो कारण खत्म हो गए है अब आपको बागी तीन पर विचार करना है बस क्या आपको मानसिक तोर पर एक जीवन साथी की जरूरत है क्या आपको जीवन साथी की भावनात्मक जरूरत है आपकी शारिरिक जरूरतें वे कितनी प्रबल है आपको इसे अपने हिसाब से देखना होगा ये कोई सामाजिक नुस्खा नहीं है कि हर कोई शादी करे या हर कोई शादी न करे ये कारगर नहीं होगा एक व्यक्ति के रूप में आपकी जरूरतें कितनी तीव रहें अगर ये एक हलकी जरूरत है जिससे आप आसानी से पार जा सकते हैं अगर ये एक छोटे दौर की जरूरत है, तो शादी मत कीजिए, मैं आपको बता रहा हूँ, क्यूंकि बंद जाने का कोई फाइदा नहीं है, क्यूंकि बंदने के साथ, ये सिर्फ दो लोग ही नहीं रहेंगे, ये चार या कभी-कभी छे हो जाते हैं, मैं ये नहीं कहा रहा हूँ, कि ये गलत है, क्या आप इसे चाहती हैं, यही सवाल है, हर इंसान को खुद के लिए सोचना चाहिए, न कि सामाजिक मानदन्ड से चलना चाहिए, सामाजिक चलन चाहे जो भी हो, मैं शुरू से ठीक यही बात कह रहा था, आप आध्यात्मिक सिर्फ तभी बनते हैं, जब आपके चुनाव सो फीसदी खुद के होते हैं, और आप दूसरी ताकतों से प्रभावित नहीं होते, आपको चुनना है कि क्या ये जरूरी है, अभी लोगों ने दूसरी तरह के समाधान ढून लिये हैं, पश्चिम में और भारत में भी काफी हद तक ये होने लगा है, ठीक है हम शादी नहीं करेंगे, हम दोनों बस साथ रहेंगे, हम लोग साथ साथ रहेंगे, तो ये साथ रहना, अगर आप बस एक इनसान के साथ रह रहे हैं, तो ये वैसे भी शादी ही है, ठीक है? चाहे आपके पास शादी का सर्टिफिकेट हो या ना हो पर अगर आप सोच रहे हैं कि आप हर सप्ता अपना साथ ही बदल सकते हैं तब आप खुद को एक गंभिर नुकसान पहुचा रहे हैं क्योंकि जैसे आपके मन में याददाश्ट होती है, वैसे ही आपके शरीर में याददाश्ट का भाव बहुत अधिक प्रबल होता है इसी वजह से हम आपको ऐसे स्थानों में ले जाते हैं भले ही आप तारकिक रूप से कुछ न समझें उन्होंने लगातार उर्जा के स्थान और दूसरे प्रकार की संभावनाओं के स्थान इसलिए बनाए हैं क्योंकि शरीर उसे आत्मसाद कर लेगा और याद रखेगा शरीर की याददाश्ट का भाव बहुत प्रबल होता है शरीर इसे आत्मसाद कर लेगा और याद रखेगा हो सकता है आप हिमाले को भूल जाएं लिकिन शरीर हिमाले को नहीं भूलेगा ये हमेशा याद रखेगा आप भूलने की बीमारी के कारण पूरी याददाश्ट खो सकते हैं लेकिन बहुत एक शरीर में यादें बनी रहेंगी शरीर इसे नहीं छोड़ेगा बस क्यूंकि आपने अपनी याददाश्ट खो दी है तो इस वजह से आप अपने कर्म तको नहीं खोने वाले हैं तो शारिरिक नजदीकी को हमेशा से यहां इस परंपरा में इसे रिणान उबंध कहा जाता है यह शरीर याददाश्ट का एक गहरा भाव विकसित कर लेता है और इस तरह की बहुत सारी यादें एक खास स्तर का ब्रहम और एक खास स्तर की पीड़ा पैदा करती हैं आप इसे सपष्ट रूप से देख सकते हैं आप इसे बहुत साफ देख सकते हैं जो लोग अपने जीवन के साथ लापरवा है वो सही माइने में आनंद को कभी नहीं जान पाएंगे वे बस वैसे ही रहते हैं कृपया आप इसे अपने आसपास ध्यान से देखें, ये साफ दिखता है, जो लोग अपने शरीर को लेकर अनुशासित नहीं है, वे कभी पूरी तरह से हस नहीं सकते, नहीं पूरी तरह से रो सकते हैं, वे ऐसे बन जाते हैं, क्योंकि एक ही जीवनकाल में, बहुत एक शरीर से परेचले जाईए, लेकिन ये ऐसी चीज है, जिसे आपको निजी तोर पर देखना होगा, कि मेरी जरूरत कितनी तीव रहे, अगर आप स्पष्टता से और समाज से प्रभावित हुए बिना इस पर गोर करना चाहते हैं, तो हमेशा सबसे अच्छा ये होगा, कि आप एक का खास अवस्था में लाइए, उस पष्टता में देखिए कि आपकी जरूरत क्या है, आपकी जरूरत वाकई कितनी तीवर है, अगर ये जरूरी नहीं है, तो बात खत्म, एक बार जब आप फैसला कर लें, तो उस दिशा में मत देखिए, अगर आप उस तरफ जाने का फै पूरे दिल से करते हैं, तो ये बहुत बढ़िया बात है, फिर भी ये सबसे अच्छी चीज नहीं है, क्योंकि दुनिया में कुछ भी सबसे अच्छी चीज नहीं है, जो आप कर रहे हैं, उसमें अगर आप वाकई खुद को जोंग देते हैं, तो ये बहुत अच्छी बात जिस पल आप सर्वश्रिष्ट करने की कोशिश करते हैं, आप खुद को हराने की प्रक्रिया पर आ जाते हैं। तो सबसे अच्छा काम करने की कोशिश मत कीजिए, जीवन बरबाद हो जाएगा, क्यूंकि इसमें पूरी दुनिया शामिल है, इसका मतलब है कि आपको सबसे अच्छा काम करने के लिए सिकंदर महान होना होगा, और यकीनन उसने सबसे अच्छी चीज नहीं की और नहीं कोई महान चीज की, क्यूंकि वो कुछ और करने के नाकाबिल था, तो हमने कहा कि वो महान है और उसे खारिच कर दिया, क्यूंकि वो असल में मनुष्य कहलाने की किसी भी श्रेणी में नहीं आता, तो ये ऐसी चीज है जिसके लिए आप अपने अंदर स्पष्टता का एक स्तर ल अगर आप जब आप जो भी आप कर रही हैं, आप बस पूरी भागीदारी से ज़ाडू लगाते हैं, हर दिन आप ज़ाडू लगाएं, आपको आत्मग्यान मिल जाएगा, मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ, इसके लिए इतना ही करना है, पर समस्या ये है कि जो आदमी ज़ाड नहीं कर रहा, यही पूरी समस्या है, आप जो भी कर रहे हैं, अगर आप उसे पूरी भागीदारी के साथ करते हैं, अगर आप में निश्चल तत्वम है, यानि आप जो कर रहे हैं, आप उसी में लगे रहते हैं, बस उसी में, हिमाले की सडकों पर गाड़ी चलाना आपके साथ यही करता है ट्रेकिंग या परवता रोहन भी आपके साथ यही करता है जब आप ये काम करते हैं तो आप कुछ भी और नहीं कर सकते आप कुछ और करने की कोशिश करेंगे तो वो आपका आखरी काम होगा अगर आप इन सडकों पर अपनी गाड़ी वाकई तेज चलाते हैं तो आप सिर्फ वही कर सकते हैं अगर आप कुछ और करने की कोशिश करते हैं तो वो आप आखरी काम कर रहे होंगे तो आप अपना जीवन उस तरीके से जीएं आप जो भी कर रहे हैं आप बस पूरी तरह वही करें अगर आप में वो निश्चल तत्वम है तो आप चाहिए जो करें वो ठीक है पर हर दिन बदलना बदलना बदलते रहना जो लोग 15 साल से शादी शुदा हैं अब वो सोच रहे हैं शायद मुझे ब्रहमचरे लेना चाहिए था जो लोग 10 साल से ब्रहमचारी हैं अब वो सोच रहे हैं शायद मुझे शादी कर लेनी चाहिए थी ये जीवन की अंतहीन बरबादी है